नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका कृषि जानकारी यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त कपिल धाकड़। किसान मित्रों, ऊटी के अंदर अंतिम सिंचाई का जो कार्य है वो चल रहा है। लगभग ये समझें कि हमने जो है इधर की जो ऊटी है वो हमने उसमें थोड़े समय पहले आखिरी सिंचाई कर दी थी और इधर वाली ऊटी हमें लगा कि इसके अंदर थोड़ा सा और पानी की ज़रूरत रहे है और थोड़ी सी कसर रह रही है, तो हम इसमें थोड़ा सा जो पानी है और देने जा रहे हैं। तो किसान मित्रों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ऊटी है और ऊटी में कुछ इस अभी जो है यहाँ पर आखिरी सिंचाई का जो कार्य है फुहारों से बिल्कुल थोड़ा सा ज़्यादा समय के लिए नहीं चलाए जाएंगे। लगभग घंटा भर के आसपास जो मिनी स्प्रिंकलर है आप यहाँ पर देख सकते हैं, मिनी स्प्रिंकलर के माध्यम से आखिरी और अंतिम सिंचाई जो है वो हम करने जा रहे हैं। किसान मित्रों, बहुत बार होता क्या है कि हमें कंडीशन देखने के बाद डिसाइड करना होता है कि खेत में पानी की ज़रूरत है या नहीं है। अगर है तो हमें देना पड़ता है, अगर नहीं है तो पानी रोकना पड़ता है। आप यहाँ पर कंडीशन देखें, ऊटी लहसुन अब अपनी अंतिम स्टेज में है। मैं आपको यहाँ पर साइज़ भी दिखा देता हूँ। साइज़ भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, साइज़ भी काफ़ी अच्छा और हैवी बन गया है, पर फिर भी इसको पानी की ज़रूरत थी, इस वजह से हमने इसको पानी देने की ज़रूरत लग रही है तो अभी हम दे रहे हैं। आप यहाँ पर कंडीशन इसकी देखें, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये जो पौधा है ये बहुत हेवी पौधे इसके हैं और अच्छा अच्छा जो है वो बन गया है। मतलब जो पौधा है वो काफ़ी अच्छा है और नी, नीचे जो अंदर कंद है वो भी काफ़ी अच्छा बन गया, पर फिर भी मुझे लगा कि इसमें पानी की थोड़ी ज़रूरत है तो यहाँ पर देने पड़ रहे हैं। तो ये कंडीशन है किसान मित्रों। एक चीज़ कल बहुत दुख हुआ, मैंने आप किसानों के लिए एक वीडियो डाला था और उसमें मैंने आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताई थी जो किसान समझ नहीं रहे हैं और समझाने की कोशिश करी थी, पर उस वीडियो के ऊपर जैसा रिस्पॉन्स आया वो देखने के बाद में मन थोड़ा सा दुख दुख हुआ कि बोले कि यार किसके लिए कर रहे हैं ये सब। वही किसान हैं जिनको तीन सौ रुपये बेचने के लायक ही इनकी सही है, मतलब उनको तीन सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से प्याज बेचेंगे तभी इनको अकल आने वाली है। तो थोड़ा थोड़ा दुख हुआ और वैसा होना भी चाहिए कि कम से कम थोड़ी अकल तभी आएगी जब तक लठ नहीं पड़ेंगे। ठीक है, जैसा चल रहा है चलने दो, हमें बताना था बता दिया, पर काफ़ी कम रिस्पॉन्स आया, मज़ा नहीं आया। क्या जो सोच के वीडियो बनाया था, मतलब सीधा जो ओरिजिनल चीज़ें थी हमने आपको बताई थी। सरकार के, सरकार कोई भी पार्टी ए बी सी डी जो भी पार्टी है, सब पार्टियाँ एक जैसी होती है। किसान सेंट्रिक कोई भी एक ठोस नीति आज तक कोई लेकर नहीं आया, तो उन वो सारी चीज़ें हमने बताई थी, पर ठीक है आपका सपोर्ट नहीं मिला। उससे ज़्यादा अच्छा तो जो नाच गाना करने वाले होते हैं ना उनके वीडियोस चल जाते हैं। किसानों के ऊपर वीडियो इतना डीपली स्टडी करके एक वीडियो बनाया था, वो कोई सेंस नहीं बनाया। ठीक है, आपको जैसा लगा अच्छी बात है, पर चलो कोई नहीं, वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।